नमस्कार। स्वरमयी गुरुकुल के इस विशेष कार्यक्रम में मैं कीर्ति मराठे आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज 13 सितंबर 2021 यह दिन हम सब के लिए बहुत बहुत ही विशेष है, क्योंकि आज हमारी गुरु गुरु माँ पद्म भूषण डॉक्टर प्रभा अत्रे जी अपने आयु की 90 साल में प्रवेश कर रही है। यह कार्यक्रम देखने वाले सभी रसिक श्रोता शिष्यगणों की ओर से एक प्रतिनिधि के रूप में मैं उनसे दो बातें करने जा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं एक प्रतिनिधि के रूप में और मेरी अपनी ओर से प्रभाताई को विनम्र अभिवादन करती हूँ। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी प्रभाताई कि इस क्षण में आपके मन में क्या विचार है?
नमस्कार। आज जिस मोड़ पे मैं खड़ी हूँ वहाँ केवल मैं और मेरा संगीत है। इस मोड़ तक पहुँचने के लिए पता नहीं मैं कब से चल रही हूँ। बहुत कठिन रास्ता था, लंबा रास्ता था, लेकिन मेरे माँ पिताजी के आशीर्वाद और गुरुजन सुरेश बाबू माने और हीराबाई बड़ोदेकर, उनके आशीर्वाद से वैसे ही श्रोताओं का प्रेम, आ, उनका उत्साह, विश्वास, ये सब के साथ मैं ये सफ़र ले सकूं। मुझे मालूम है मुझे यहाँ रुकना नहीं है। ये लंबी सफ़र है, मेरी आखिरी सांस तक की ये सफ़र है। मैं जानती हूँ कि संगीत साधना, संगीत साधना पानी पे खींची रेख जैसी होती है। संगीत साधना पानी पे खींची रेखा जैसी होती है, दिखते दिखते ही मिट जाती है। मुझे चलना होगा निरंतर।
इंग्लिश में एक वाक्य है, age is nothing but a number, age is nothing but a number. और हमारे सामने इसका एक प्रत्यक्ष उदाहरण है प्रभाताई के रूप में। प्रभाताई, आपको किराना घराने के मशहूर गायक स्वर्गीय पंडित सुरेश बाबू माने जी और उनके बाद हीराबाई बड़ोदेकर जी से मार्गदर्शन मिला, मगर वो सब बहुत ही कम कालावधि के लिए था। तो उसके बाद आपने अपनी एक नई राह चुनी और उसी राह पर आप चलती रही। ये नई राह आपने क्यों और कैसे चुनी?
आ, कीर्ति, क्या होता है, हर कलाकार की जिम्मेदारी होती है कि वो अपने घराने को खूबसूरत करे, सशक्त करे और उस परंपरा को आगे ले जाए। मैंने भी वही काम किया है। घराना मतलब फोटोकॉपी नहीं होती है, उसको जीवित रखने के लिए उसको नयापन कुछ देना पड़ता है। वही काम मैंने किया है। मैं किराने की ही हूँ। उसके जो स्पेशल जो विशेषताएं हैं, जैसे स्वर माधुर्य है, आ, संत आलापी है और भावदर्शक प्रस्तुतिकरण है, ये तो मेरे पास है ही। उसके साथ ही मैंने लॉजिकल और साइंटिफिक अप्रोच से ये घराने को देखा है और इसीलिए मेरा गाना थोड़ा हटके हुआ है।
प्रभाताई, मारू बिहाग और कलावती की जो आपकी रिकॉर्ड थी वो इतनी लोकप्रिय हो गई कि जिस जिसको संगीत मालूम है उसको मारू बिहाग और कलावती मालूम है, और इन रागों के नाम जैसे आपके नाम से जुड़ गए और आपका नाम इन रागों के नाम से जुड़ गया। मगर उसके बाद बहुत सालों के बाद हमें आपके रिकॉर्ड्स या कैसेट्स सुनने को मिले। लाइव तो कंसर्ट हमने अटेंड किए थे, मगर रिकॉर्ड और कैसेट बहुत साल के बाद आए। इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
आ, आप जानते हैं कि मैं आ, संगीतकारों के घराने से नहीं हूँ, मैं एक शिक्षक की बेटी हूँ। गायिका होना मेरा बिल्कुल सपना नहीं था और उसके बाद प्रोफेशन करना तो बिल्कुल ही नहीं था। संगीत मेरे जीवन में एक्सीडेंटली आया है और फिर उसने मुझे छोड़ा ही नहीं, फिर मुझे संगीत के साथ रहना पड़ा है। आ, क्या हुआ है कि अच्छा गाना और अच्छा प्रोफेशन करना ये दो अलग बातें हैं। मैं अच्छा गायिका तो बनी हूँ, लेकिन प्रोफेशन कैसे करना मुझे नहीं आया, अभी भी नहीं आता है। तो क्या होता है कि जब मुझे आ, रिकॉर्डिंग के लिए पूछा गया, मेरी पहली रिकॉर्ड जब आई बहुत लोकप्रिय हुई, बहुत सारे कंपनी ने पूछा, मैं उनको बोलती गई हाँ हाँ मैं करूँगी करूँगी करके आगे सरकाती गए। सोच रही थी कि मैं अच्छा रियाज करूँ और गाऊँ, लेकिन वो मेरी बहुत बड़ी भूल थी और बाद में तो होते होते नहीं हुआ, बहुत टाइम बीच में गया और फिर आ, फिर से रिकॉर्ड आई, लेकिन वो जो काम होना था उस वक़्त मैंने किया नहीं, बहुत बड़ी गलती की और वो गलती अभी मैं सुधार भी नहीं सकती।
मगर उसके बाद जो हमने सुने कंस के प्रकार और बहुत सारे, वो तो बहुत बहुत ही सुंदर थे और वो हमारे साथ आज भी है।
वो जो अभी आप सुनेंगे ना एक साल में हर हर हफ्ते आप एक कॉन्सर्ट रिकॉर्डिंग सुनेंगे, उसमें आपको बहुत सारा सुनने को मिलेगा।
प्रभाताई, भारतीय शिक्षण संगीत की शिक्षण पद्धति के बारे में भी आपके बहुत सारे विचार हैं। जब आप एसएनडीटी की संगीत विभाग प्रमुख थी तब तो आपने उनका पूरा अभ्यासक्रम ही बदल दिया था, क्योंकि आपका कहना था कि जो संगीत का अध्ययन करता है उसको सभी कलाओं का भी थोड़ा ज्ञान होना चाहिए। मगर आज जो संगीत शिक्षण चल रहा है उसके बारे में आपके क्या विचार हैं?
देखिए, हमारी पारंपरिक जो शिक्षण पद्धति है उसमें खाली सिर्फ कलाकार को बनाने के लिए हम कोशिश करते थे। अभी विद्यालयन जो शिक्षण है उसमें पता नहीं क्या होता है, श्रोता बनाते हैं या कलाकार बनाते हैं, साइंटिस्ट बनाते हैं, मालूम नहीं है, उसका कोई मतलब धोरण नहीं है खास कि इसके लिए हम शिक्षा दे रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जब एक सर्वसमावेशक ऐसी शिक्षा देनी है हमको, तो म्यूज़िक रिलेटेड जितने भी ज्ञान शाखा है तो उन सबको थोड़ा-थोड़ा एक सर्वे पॉइंट पर एक शिक्षण देना चाहिए। जैसे अभी आप हम माइक पकड़ते हैं, हमें कुछ मालूम नहीं है इस कैसे पकड़ना है, क्या है, ये शिक्षा होनी चाहिए। तो मैं खूब अच्छा गाती हूँ, मुझे ऐसा कुछ पकड़े तो उसका इफेक्ट कुछ नहीं होता है। या जैसे समाजशास्त्र, वो अगर मैं थोड़ा सा सीखूँ तो ऑडियंस की जो रिएक्शन है मैं समझ सकती हूँ। तो ऐसी जो ज्ञान शाखाएं हैं जो संगीत से जुड़ी है उनको भी हमें सीखना चाहिए। लिटरेचर, भाषा, भाषा होता है ना, हमारी बंदिशें कितने ही उसमें कैसी भाषा होती है मालूम नहीं है, <laughs> तो वो एक अभ्यास होना चाहिए।
भाषाओं का अभ्यास होना चाहिए, लिटरेचर लिखना भी आना चाहिए। जो हम सोचते हैं हम लिख नहीं पाते हैं, बहुत सारे लोग बोल भी नहीं सकते हैं, तो ये सब करना ज़रूरी है। दूसरी बात यह है कि हमारा जो शास्त्र हम सिखाते हैं संगीत के साथ, वो संगीत रत्नाकर भरतनाट्य शास्त्र का है, उस ज़माने का वो शास्त्र है। आज का जो संगीत प्रस्तुतिकरण है उसको रिलेटेड शास्त्र होना चाहिए। उसमें से कुछ भाग तो ज़रूर आ सकता है क्योंकि फाउंडेशन वही रहेगा, लेकिन जो चेंजेस हुए हैं विथ टाइम, जो चेंजेस हुए हैं उसको हमें ध्यान में रख के शास्त्र बनाना है। आ, क्या होता है, जैसे नाम कुछ अलग है, बसंत मुखारी, अभी वो राग में बसंती नहीं राग, बसंत मुखारी क्यों रखा है भैया, तो खाली और कुछ नाम रखो, मतलब ये कंफ्यूजिंग होता है। जो बच्चा आता है सीखने के लिए वो क्लैरिटी होनी चाहिए शास्त्र में। पकड़ बोलते हैं, थाट बोलते हैं, कहाँ एप्लीकेबल है ये सब आज? खाली पाठ करने के लिए, वो भी विद्यार्थियों को होता है, जो हम कलाकार हैं हमें थोड़ी मालूम है ये थाट है। <laughs> मतलब वो राग का जो संपूर्ण स्वरूप है उसको आप सामने लाइए उसके, वो बहुत ज़रूरी है। और फिर उसके अराउंड शास्त्र जो बनाना है बना दीजिए, वो भी ज़रूरी है, लेकिन स्टैंडर्डाइजेशन जो चाहिए शास्त्र में, एकीकरण चाहिए, वो ज़रूर होना चाहिए। नहीं तो हमारे घराने में हम ऐसा राग गाते हैं, उनके घराने में ऐसे गाते हैं, वो बच्चा क्या करेगा? तो इसके लिए ये बहुत बहुत ज़रूरी है और मेरे ख्याल से नेशनल लेवल पे इसके ऊपर काम होना चाहिए। कितने स्टूडेंट्स आजकल पीएचडी करती है, वो पीएचडी को कोई स्टैंडर्ड ही नहीं होता है। इसकी जीवनी उसकी जीवनी, क्या ये पीएचडी है क्या? <laughs> मुझे लगता है कि ये बहुत सीरियसली हमें इसके ऊपर काम करना चाहिए। रिसर्च मेथड किसको मालूम नहीं, ये भाषा आती नहीं, लिखना नहीं आता है, वो रिसर्च क्या करेगा? तो बहुत बहुत अच्छे तरह से सोचना चाहिए, हमारी शिक्षण पद्धति को फिर से रिवाइज करना चाहिए।
प्रभाताई, भारतीय शास्त्रीय संगीत सुनने वाले श्रोता कैसे होने चाहिए, इसके बारे में आपने बार बार बताया है और बार बार प्रयत्न भी किए हैं। जैसे कि हमारे स्वरमयी गुरुकुल में जो श्रोता आते हैं उनको आपने हमेशा कहा है कि आप गायक कलाकार को, वादक कलाकार को अवश्य प्रश्न पूछिए और अपनी जानकारी बढ़ाइए। तो श्रोता कैसे होने चाहिए, ऐसा आपको लगता है?
देखिए, भारतीय संगीत जो है तो उसमें श्रोता की इन्वॉल्वमेंट भी होती है। जब तक श्रोता कोई रिस्पांस नहीं देंगे तो आपको अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए हमारी जो महफिलें होती है संगीत की, उसमें कलाकार और श्रोता, इनका संवाद बहुत ही ज़रूरी है। और इसलिए मैं कहती हूँ कि श्रोताओं की श्रोता जानकार होना चाहिए। ऐसा नहीं कि उसने सारा छोड़ के संगीत का अभ्यास करना है, वो नहीं है। लेकिन कुछ तो आप मालूम कर दीजिए। जैसे आप फिल्म संगीत सुनेंगे तो आपको अभ्यास नहीं करना पड़ता है, वो नाचते गाते हैं, वो वर्ड्स जो है वो आप जानते हैं और वो तीन चार मिनट का गाना होता है। लेकिन शास्त्रीय संगीत अमूर्त अमूर्त संगीत है, मतलब विश्व में ऐसी कोई भी बात नहीं आप कहेंगे कि ये शास्त्रीय संगीत ये रिप्रेजेंट करता है। तो इसलिए उसको समझने के लिए थोड़ा सा अभ्यास ज़रूरी है। आप क्या करिए, रोज़ वो गाना सुनिए ना, शास्त्रीय संगीत पंद्रह मिनट, तो मालूम होगा कि हम लोग क्या कर रहे हैं। तो श्रोता का शिक्षण बहुत ही आवश्यक है। जब तक श्रोता तैयार नहीं होगा, हमारा संगीत आगे नहीं जाएगा।
और इसी के संदर्भ में मेरा अगला प्रश्न है कि आने वाले दशकों में भारतीय शास्त्रीय संगीत का भवितव्य क्या होगा?
भारतीय संगीत बहुत ही एक सशक्त पद्धति है। मतलब उसमें क्या होता है, जो शास्त्रीय संगीत है वो अलग सा है। मतलब सारा हमारा जब बाहर जाते हैं हम तो भारतीय संगीत मतलब फोक संगीत नहीं होता है, शास्त्रीय संगीत होता है। और शास्त्रीय संगीत रिप्रेजेंट्स एब्स्ट्रैक्ट म्यूजिक, क्योंकि संगीत कला एक अमूर्त कला है और शास्त्रीय संगीत में भी आपको एक अमूर्तता वो आभास मिलता है। आप किसी के साथ रिलेशन नहीं कर सकते हो। तो हमारे पास शास्त्रीय संगीत इतना एक बड़ा खजाना है, उसको हमें ठीक से रखना चाहिए। और उसके लिए जैसे कलाकार को आप शिक्षा देते हैं, श्रोताओं को भी शिक्षा दीजिए ना, बहुत आवश्यक है। हमारे स्कूल्स और कॉलेजेस में एक फाउंडेशन कोर्स होना चाहिए और वो कंपलसरी होना चाहिए, ताकि कोई भी कला हो उसका थोड़ा सा आप अप्रिशिएट कर सके। नहीं तो आज का आश्रयदाता श्रोता ही है, प्रेक्षक है। अगर वो नहीं आएंगे तो आप आगे कैसे जाएंगे? शासन तो कुछ करता नहीं है। बहुत बार हम उनको बोलते हैं कि कुछ करिए, ठोस कोई योजना दीजिए, वो नहीं देते हैं। मैंने ये भी कहा था कि एक नेशनल म्यूज़िक पॉलिसी करिए, क्योंकि कितनी वैरायटी है फोक से लेकर हमारे शास्त्रीय संगीत तक, तो हर एक के लिए एक अलग अलग किस्म का एक क्या बोलते हैं, एक पद्धति होनी चाहिए सिखाने की। तो वो जब तक नहीं होती है तब मुश्किल है। अभी तो कुछ भी कैसे भी चल रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आगे हमें जाकर इसकी बात की मतलब बहुत जानकारी से उसके ऊपर काम करना पड़ेगा।
तो इसी के साथ एक प्रश्न और आता है कि आज युवा पीढ़ी के जो कलाकार अध्ययन कर रहे हैं, शास्त्रीय संगीत का अध्ययन कर रहे हैं, उनके लिए आपका संदेश क्या है?
देखिए, जो संगीत का अभ्यास करते हैं वो क्यों अभ्यास कर रहे हैं ये उनको मालूम होना चाहिए। <laughs> मतलब उनको कलाकार बनना है या ऐसे आनंद के लिए सीखना है या कहीं और जॉब करना है संगीत रिलेटेड कोई, ये जब तक उनको मालूम नहीं तो एक फाउंडेशन कोर्स सबके लिए एक हो सकता है, लेकिन आगे जाके एक स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग होनी चाहिए। जब तक वो उनको मालूम नहीं है तो मुश्किल है, मैं क्या कहूँ। और और एक बात है कि जब तक आप उसमें अच्छा सीखते नहीं हैं, आपका कॉन्फिडेंस नहीं है, तब तक आप आगे मत जाइए। क्या होता है कि इस वजह से आप वो कला को भी उसका मतलब क्या संगीत कला आ करते हैं, ऐसा होता है। और दूसरा ये होता है कि जो संगीत कला है उसके बारे में लोग बोलते हैं अरे इसको मत सीखो, कोई आप एमए करो, कोई इंजीनियरिंग करो, कुछ मेडिक मेडिकल के लिए यहाँ जाओ। संगीत को लेने के लिए बहुत मुश्किल है क्योंकि सिक्योरिटी नहीं है उसमें, तो उसके लिए हमको काम करना है और वो देख के फिर सीखना है।
आने वाले दिनों में आपके मन में कौन सी योजनाएं हैं?
अभी योजना तो बहुत ही मन में, लेकिन ये उम्र में खाली संगीत का ही मैं काम करूँगी कि यही काम इतना मुश्किल है, एक सुर पकड़ना, उसको करते रहना करते रहना, इसमें पूरी ज़िंदगी जाती है। संगीत के साथ जो भी काम हो सकता है, लिखना, पढ़ना, बंदिशी करना, चर्चा सत्र में भाग लेना, ऐसा जो काम है ज़रूर करूँगी, करती रहूँगी।
प्रभाताई, अभी आपने जो मार्गदर्शन किया उससे तो ना केवल संगीत के विद्यार्थी मगर सभी श्रोताओं का बहुत ही लाभ होने वाला है। धन्यवाद। इस खुशी के मौके पर स्वरमयी गुरुकुल परिवार प्रभा जी के गौरवार्थ उनके योगदान पर आधारित कुछ कार्यक्रमों का आयोजन करने जा रहा है। इनमें से ये है स्वरमयी गुरुकुल पुणे में किराना घराना ग्रंथालय की स्थापना, Doctor Prabha Atre foundation YouTube channel द्वारा डॉक्टर प्रभा अत्रे जी के कार्यक्रमों का ध्वनि मुद्रण संगीत प्रेमियों तक पहुंचाना, संगीत शास्त्र को समकालीन संगीत प्रस्तुति से जोड़ने के उद्दिष्ट से इंग्लिश में आलोक दृक्श्राव्य मालिका का निर्माण, समकालीन संगीत प्रस्तुति और शास्त्र इस विषय पर पैनल डिस्कशन, राग समय संकल्पना के सोच पर संगीत महोत्सव। कोविड प्रादुर्भाव को ध्यान में रखते हुए शुरुआत में आज प्रभा जी से फेसबुक पर संवाद करने के बाद डॉक्टर प्रभा अत्रे जी के कार्यक्रमों के ध्वनि मुद्रणों को doctor Prabha Atre foundation YouTube channel द्वारा पहुंचाया जाएगा। आज 13 सितंबर 2021 से शुरू होने वाली यह श्रृंखला हर रविवार सुबह 11 बजे एक साल तक चलती रहेगी। सभी संगीत प्रेमी इसका आनंद उठाएंगे, ऐसी हमें आशा है। धन्यवाद।